Hello friends, good morning, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, आज सुबह की क्लास में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है, जिसमें कि हम लोग कवर करते हैं करंट अफेयर से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और दोस्तों, आज डेट है 10 अप्रैल। आज की क्लास में आपको मिलने वाले हैं 10 अप्रैल से संबंधित सभी सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एक साथ पूरी व्याख्या में। तो सभी क्वेश्चंस को अंत तक देखिएगा और अपना पूरा सहयोग बनाए रहिए, सभी क्लासेस को देखते रहिए। करंट अफेयर 2020 की आपकी पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ पर जाकर आप लोग पिछली क्लासेस को भी देखकर अपनी पूरी तैयारी कर सकते हैं। दोस्तों, आपके लिए डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस क्लासेस लेकर आते रहते हैं। उम्मीद करते हैं आपको क्लासेस पसंद आती होंगी और अधिक से अधिक शेयर करते रहिए। लिंक नीचे दिया गया है। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें। चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन है, I Q air के डाटा के मुताबिक दुनिया के शीर्ष 20 सबसे प्रदूषित स्थानों में भारत के कितने शहर हैं? तो दोस्तों, अभी हाल ही में I Q air नामक कंपनी के द्वारा एक डाटा जारी किया गया है, जिसके अंतर्गत एक बार फिर से दुनिया के सबसे प्रदूषित शहरों की एक लिस्ट जारी की गई है। और इस लिस्ट में कितने भारतीय देश हैं या भारतीय शहर हैं, ये आप लोगों को बताना है। चारों ऑप्शन आपके सामने दिए गए। तो दोस्तों, इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। वर्तमान समय भारत में लॉकडाउन चल रहा, पूरा भारतवर्ष बंद है, सभी कारखाने, फैक्ट्री, इसके बाद कंपनी, गाड़ी सब कुछ बंद चल रहा है, जिसकी वजह से बिल्कुल प्रदूषण जो हो गया वो शून्य हो गया है। तो भारत के सिर्फ दो ऐसे शहर रह गए हैं इस विश्व के सबसे 20 प्रदूषित शहरों की सूची में। जबकि इसके पहले बात की जाए तो पिछली बार जब सूची जारी की गई थी तो भारत के 14 शहर 20 शहरों में से विश्व के भारत के ही सिर्फ 14 शहर इसमें शामिल थे। लेकिन अब दो शहर रह गए, उनमें एक आपका मुंबई है और दूसरा आपका कोलकाता है। ये दोनों शहर ही सिर्फ लिस्ट में रह गए हैं। तो इसका आपका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन पर। हाल ही में किस देश ने कोविड नाइन्टीन संक्रमण बढ़ने के कारण आपातकाल लागू कर दिया है? तो दोस्तों, किस देश ने कोरोना वायरस के कारण सभी देशों में देखिए लगभग दुनिया के 99% देश ऐसे हैं जिनमें कि कोरोना वायरस पूरी तरह से फैल चुका है और कहीं कहीं पूरा लॉकडाउन कर दिया गया, लेकिन कहीं कहीं अभी ऐसे हालात नहीं बने थे। लेकिन संक्रमण बढ़ने के कारण अभी हाल ही में एक देश ने एक माह का आपातकाल इमरजेंसी लागू कर दी है। वो कौन सा देश है, आपके सामने सभी ऑप्शंस दिए गए हैं। तो इसका आपका दोस्तों डी नंबर ऑप्शन है, जापान देश के जो पीएम है शिंजो आबे, उन्होंने हाल ही में आपातकाल की घोषणा कर दी है। यहाँ पर भी आपातकाल लगा दिया गया है और आपातकाल लगाने का एकमात्र उद्देश्य है कि किसी न किसी तरीके से कोरोना वायरस को फैलने से रोका जाए, संक्रमण से रोका जाए। यही इसका एकमात्र इलाज है, क्योंकि अभी तक कोई दवा नहीं बन पाई है। तो उम्मीद करते हैं आप लोग भी सहयोग का ध्यान रखते हुए घर पर ही रहेंगे। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के छात्र ने रोगियों की देखरेख के लिए इंटरनेट से नियंत्रित होने वाला रोबोट बनाया है? तो दोस्तों, अभी एक राज्य के छात्र ने एक रोबोट ऐसा तैयार किया कि जो कि हॉस्पिटल में डॉक्टर नर्सेज के स्थान पर इंटरनेट से चलने वाला रोबोट होगा और सभी रोगियों की देखभाल करेगा। तो ये कौन सा राज्य है, कहाँ का छात्र है? तो दोस्तों इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। शाह करके कुछ छात्र का नाम है और छत्तीसगढ़ राज्य के इस छात्र ने ऐसा एक रोबोट बनाने की बात कही है। इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। बहुत खुशी की बात है दोस्तों कि भारत देश में इस प्रकार के इतने होशियार होनहार लोग पड़े हुए हैं और इनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसी प्रकार से देश सेवा में अपना योगदान देते रहें। इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों फोर्थ नंबर क्वेश्चन पर, विजडन द्वारा किस खिलाड़ी को विश्व के 2020 का सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का खिताब दिया गया, यानी कि लीडर क्रिकेटर जो 2020 का चुना गया है वो किसको चुना गया? विजडन के द्वारा। विजडन एक पत्रिका आती है, एक पूरी आपकी क्रिकेट से संबंधित बहुत बड़ी ब्रांच है, तो इसने किस खिलाड़ी को चुना है? चारों ऑप्शन आपके सामने दिए गए। तो दोस्तों इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं बेन स्टोक्स, आपने नाम जरूर सुना होगा। इंग्लैंड को वर्ल्ड कप जिताने वाले खिलाड़ी भी यही हैं। सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इन्होंने हाल ही में 2020 को का जो सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर का खिताब है वो अपने नाम किया। इसके अलावा इनको अन्य कई संस्थाओं के द्वारा भी best cricketer of the world in the world का रिकॉर्ड भी दिया गया था। आप लोग सी नंबर ऑप्शन याद रखिएगा। बेन स्टोक्स इंग्लैंड के ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। और दोस्तों बात करें अगर महिलाओं की, तो महिलाओं में ऑस्ट्रेलिया की खिलाड़ी एलिसे पेरी, इनको विश्व में विजडन की सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर का खिताब दिया गया। दोनों ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। बेन स्टोक्स को पुरुष में इंग्लैंड के खिलाड़ी और महिला की एलिसे पेरी को इनको दिया गया सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर का खिताब। ये दोस्तों पूरे साल भर के प्रदर्शन को देखकर जो जितने अच्छे अच्छे खिताब लिए हैं, जो कुछ भी किया है, उनके आधार पर दिया जाने वाला एक खिताब होता है। अगला क्वेश्चन फाइव नंबर आपके सामने आ चुका है। जल्दी से क्वेश्चन को देखिए, समझिए और आंसर करिए। तो क्वेश्चन है, हाल ही में 30 अप्रैल तक लॉकडाउन बढ़ाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? दोस्तों देखिए, लॉकडाउन जो लगाया गया है पूरे देश में 14 अप्रैल तक का लगाया गया है। अभी आगे बढ़ाने की कोई ऐसी बात नहीं कही गई, लेकिन जिस प्रकार के हालात बने हुए हैं, जिस प्रकार की स्थितियां प्रत्येक राज्य में फैली हुई हैं, उन्हें देखते हुए लग रहा है कि निश्चित तौर पर ये आगे बढ़ाया जाएगा। तो आगे बढ़ाने वाला पहले ही एक राज्य ने अपने राज्य के हालात को देखते हुए इसे 30 अप्रैल तक बढ़ा दिया है। तो ये कौन सा राज्य है? इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों कल की क्लास में हमने आपको बताया था कि मास्क को अनिवार्य करने वाला भी पहला राष्ट्र कौन, पहला राज्य कौन सा बना था, तो वो भी आपका उड़ीसा था। और ये आपका आज का क्वेश्चन जो है 30 अप्रैल तक लॉकडाउन बढ़ाने वाला राज्य, ये भी उड़ीसा ही है। इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। नवीन पटनायक जी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पर। फोर्ब्स द्वारा जारी की की गई साल 2020 के अरबपतियों की सूची में कौन पहले स्थान पर रहा? तो दोस्तों अभी हाल ही में फोर्ब्स ने 2020 के जो सबसे अमीर व्यक्ति हैं पूरे विश्व में उनकी एक लिस्ट जारी की गई है। इसमें पहले स्थान पर, जो पहले स्थान पर रहा जिनकी विश्व में सबसे ज़्यादा आमदनी है, सबसे ज़्यादा अमीर हैं, वो कौन है? आपके सामने सभी ऑप्शंस दिए गए हैं। इसका आपका B number option Jeff Bezos, आपने नाम जरूर सुना होगा, बहुत बार आपको करंट अफेयर की क्लास में ही इनसे संबंधित क्वेश्चंस करा चुके हैं। अमेजोन का नाम तो आप सभी लोगों ने जरूर सुना होगा। अमेजोन कंपनी के मालिक हैं जेफ बेजोस। इनकी कुल जो इनकम है वो 113 मिलियन डॉलर बिलियन डॉलर है। ये इनकी कुछ आ, कुल आमदनी है, जो इनकी कुल बचत है। तो ये विश्व के सबसे नंबर एक के अमीर हैं। दूसरे नंबर पर बात की जाए तो ये आपके बिल गेट्स आते हैं, माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के फाउंडर हैं, आप लोग जानते होंगे, अभी तक पहले स्थान पर रहने वाले, लेकिन पिछले तीन वर्षों से दोस्तों जेफ बेजोस पहले स्थान पर बने हुए हैं, याद रखिएगा। तीसरे नंबर पर हैं बर्नार्ड आर्नल्ट, ये आपके फ्रांस के हैं और इनकी कार की बहुत बड़ी ब्रांड है, उन्हीं के द्वारा ये नंबर थर्ड पर बने हुए हैं। दोस्तों मार्क जुकरबर्ग, इनका नाम सुना होगा, फेसबुक के सीईओ, फेसबुक के अधिकारी हैं, फेसबुक के प्रमुख हैं मार्क जुकरबर्ग, ये इस सूची में सिक्स नंबर पर हैं, याद रखिए दोस्तों। अरबपतियों की सूची की बात हो रही है और फर्स्ट नंबर पर जेफ बेजोस, सेकंड पर बिल गेट्स, थर्ड पर बर्नार्ड आर्नल्ट और सिक्स नंबर पर मार्क जुकरबर्ग बने हुए हैं, यही मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। आगे बढ़ते हैं सेवन नंबर क्वेश्चन पर। हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने अपने सदस्य देशों के लिए कोविड नाइन्टीन परियोजनाओं के लिए पाँच मिलियन डॉलर आवंटित किए हैं? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय संगठन अपने जो उनके प्रमुख देश हैं उनको या जहां ज़रूरत है, जहां मदद की जा सकती है, उन सभी स्थानों पर कुछ ना कुछ मदद जरूर पहुंचा रहे हैं। इसी सीरीज में दोस्तों एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन ने अपने सदस्य देशों को कोरोना से संबंधित परियोजनाओं के लिए, कोरोना से संबंधित बचत के लिए, बचाव के लिए पाँच मिलियन डॉलर की रकम को आवंटित किया है। तो ये करने वाला दोस्तों आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। सार्क देश के बारे में आपने सुना होगा, दक्षिण एशियाई देशों का समूह है, इसके अंतर्गत कुल आठ देश आते हैं। इन आठ देशों के अंतर्गत जो इसका अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, इसने हाल ही में निर्णय लिया कि सभी सदस्य देशों को पाँच मिलियन डॉलर की मदद की जाएगी कोरोना वायरस से लड़ने के लिए। तो इसका आपका ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। दक्षेस के नाम से भी जाना जाता है, ये याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट्थ पर। जल्दी से देखते रहिए प्रत्येक क्वेश्चन को आपके लिए डेली शाम को क्लास आती है सीटेट की तैयारी की, अनअकैडमी पर भी आपकी सीटेट की स्पेशल क्लासेस चल रही हैं। डेली क्लास सवा दो बजे चलेगी और चलती आई है। अगर आप लोग जुड़े हुए हैं अनअकैडमी पर क्लास जरूर देखेगा, सवा दो बजे आप लोग जाकर क्लास को देख सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि आपकी करंट अफेयर की पुरानी क्लासेस की प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है नीचे, वहाँ से आप सभी क्लासेस को प्रॉपर वे में देखकर अपनी सभी एग्जाम्स की पूरी तैयारी कर सकते हैं। आप लोगों के कमेंट्स मिलते रहते हैं, सभी लोगों का कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही अपना सहयोग जरूर बनाए रहिए। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, संयुक्त राष्ट्र लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो है इसके अनुसार कोरोना वायरस संकट के कारण किस देश में अनौपचारिक क्षेत्र में काम करने वाले लगभग 40 करोड़ लोग गरीबी में फंस सकते हैं? यानी कि एक लेबर संगठन है, आपने नाम सुना होगा, जो कि संयुक्त राष्ट्र के अंतर्गत आता, आईएलओ के नाम से जाना जाता है। तो इसी ने अभी हाल ही में एक रिपोर्ट के अनुसार बताया कि कोरोना वायरस का पूरे विश्व में जिस प्रकार का संकट फैला हुआ है उसे देखते हुए जो अनौपचारिक क्षेत्र हैं, जो फैक्ट्री एरिया हैं, यहाँ के लगभग 40 करोड़ लोगों को गरीबी में फंसना पड़ सकता है, यहाँ के लोगों की जॉब जा सकती है, नौकरी जा सकती है। तो ये बात हो रही दोस्तों भारत देश की ही, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। और इस स्थिति से निपटने के लिए दोस्तों उम्मीद करते हैं कि सरकार और हम लोग पूर्ण रूप से तैयार होंगे। पहली बात तो इस प्रकार की स्थिति ना आए, वही बहुत खुशी की बात होगी अपने लिए। तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन पर। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन है, किस राज्य ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन से मुकाबला करने के लिए कोविड केयर ऐप लॉन्च की है? कोविड केयर ऐप, देखिए अलग अलग राज्य हैं अपनी खुद की ऐप लॉन्च कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपने अभी तक अपने मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च नहीं की है, केंद्र सरकार के द्वारा जारी की गई एक बहुत इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण ऐप है, तो आप लोग भी इस ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके माध्यम से आपको व सरकार को बिल्कुल सही जानकारी मिल सकती है आपके आसपास की, आपकी। तो इसलिए अधिक से अधिक संख्या में सभी लोग इस ऐप को ज़रूर डाउनलोड करिएगा, आरोग्य सेतु की। और हम लोग बात कर रहे हैं कोविड केयर, तो दोस्तों ये राज्य सरकार के द्वारा जारी की गई कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए एक ऐप बनाई गई है, जिसमें कि संक्रमण, संक्रमित व्यक्ति के आसपास का एरिया, आसपास के लोग, सब कुछ इस ऐप में दर्शाएगा। ये ऐप अरुणाचल प्रदेश के लोगों ने, अरुणाचल प्रदेश के लोगों के लिए बनाई गई ऐप है, कोविड केयर नाम रखा गया इसका। आपका बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है। देखिए दिया गया है कि विश्व एथलेटिक्स ने कोरोना वायरस महामारी के मद्देनज़र किस खेल के क्वालिफिकेशन अवधि को दिसंबर 2020 तक के लिए स्थगित कर दिया है? तो दोस्तों कोई भी गेम्स हो उसके पहले प्रत्येक खिलाड़ी को क्वालिफाई करके आना पड़ता है। ये कुछ जगह ये छोटे लेवल का होता है, कुछ जगह बड़े लेवल का होता है। तो ये क्वालिफिकेशन की एक, एक लिमिटेशन रखी जाती है कि अब से अब तक चलेगा, लेकिन वर्तमान समय की स्थिति को देखते हुए इस क्वालिफिकेशन के टाइम को दिसंबर 2020 तक के लिए क्या कर दिया गया, स्थगित कर दिया गया। उसके बाद ये क्वालिफिकेशन स्टार्ट किए जाएंगे 2021 में।
तो ये किस खेल के लिए क्वालिफिकेशंस हो रहे हैं ये आप लोगों को बताना है। क्वेश्चन नंबर टेन है, जल्दी से आंसर करिए। तो दोस्तों आपने ओलंपिक के बारे में सुना होगा, 2020 में टोक्यो यानी कि जापान में होने वाले थे। डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, जो कि एक वर्ष के लिए स्थगित कर दिए गए। ये जुलाई 2021 में संपन्न किए जाएंगे। पूरा विश्व इस समय बहुत ही भयंकर महामारी से के दौर से गुजर रहा है, आप लोग हम लोग भी उससे गुजर रहे हैं। तो उम्मीद करते हैं आप लोग स्थिति को समझेंगे और अच्छे से अपनी तैयारी घर पर रहकर ही करेंगे। अब आज का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, क्लास अगर पसंद आ रही हो, क्वेश्चन अच्छे लग रहे हों तो पिछली क्लासेस के तरीके कमेंट करके मनोबल जरूर बढ़ाते रहिए। आप लोगों के कमेंट्स के बहुत बेसब्री से इंतजार रहते हैं ताकि मुझे पता चलता रहे कि क्या कोई कमी रह गई या कैसी क्लास रही। तो अंतिम क्वेश्चन है, किस राष्ट्रीय संस्थान ने सैनिटाइजेशन इनक्लोजर्स और फुल फेस मास्क का निर्माण कर लिया है? तो दोस्तों ये कुछ डॉक्टर्स के लिए, नर्सेज के लिए, अन्य मेडिकल स्टाफ्स के लिए सैनिटाइजेशन इनक्लोजर्स और फुल फेस मास्क बनाए गए हैं, किस संगठन ने हाल ही में तैयार किए हैं? तो दोस्तों ये संगठन आपका डीआरडीओ के नाम से जाना जाएगा। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आने वाला एक ये संगठन है, एक ये संस्था है जिसने के भी हाल ही में फुल फेस मास्क और साथ ही साथ इनक्लोजर तैयार किए हैं। दोस्तों आज के सभी क्वेश्चंस कंप्लीट हुए। जल्दी से चलिए पूछते हैं अब हम जो कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था। कल का हमारा क्वेश्चन था कि हाल ही में किस स्थान पर पहली बार किसी जानवर को कोरोना वायरस के बारे में पता लगा है। तो दोस्तों इसका आपका आंसर हो जाएगा अमेरिका के न्यूयॉर्क में, जहां पर सबसे अधिक अमेरिका का ऐसा एरिया जो कि सबसे बेहतरीन एरिया और सबसे ज़्यादा अगर मरीज़ कहीं मिल रहे हैं तो वो न्यूयॉर्क में ही मिल रहे हैं। यहाँ पर एक चार साल की वाघिन को कोरोना पॉजिटिव पाया गया। दोस्तों आप लोगों के कमेंट्स पहले पढ़ लेते हैं, किसने कही सही आंसर किए, तो अंकित रतन जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद आंसर करने के लिए। और इसके बाद आते हैं दोस्तों, दूसरा आंसर आया है रविकर सिंह, इन्होंने बताया है Safalta Mantra is a good learning class, thank you very much Ravikar ji, आप लोग सहयोग बनाए रहिए, क्लासेस जरूर अच्छे से होंगी। रति पाठक जी का आंसर आया, इन्होंने बताया वाघिन जो है वो कोविड नाइन्टीन से संक्रमित पाई गई है। राम सेवक जी का आंसर आया है। इसके अलावा अर्चना यादव जी ने पूरा व्याख्या के साथ समझाया, इन्होंने मादा बाघ का नाम भी बताया, नादिया नाम, नाडिया नाम इसका है, जो कि संक्रमण जू में फैल चुका है, इसकी बात यहाँ पर की जा रही है दोस्तों। इसके अलावा बात करते हैं कुछ अन्य लोगों की। रंजू कुमार जी का आंसर आया, बहुत बहुत धन्यवाद। इसी प्रकार से रंजू कुमार जी आप भी क्लास से जुड़िए, कुलदीप जी, अनु जी, शिखा जी, दीक्षा जी, आयुष जी, इन सभी लोगों के आंसर आए। आप सभी लोगों का क्लास से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ललिता पांडे जी का भी आज काफ़ी दिन बाद कमेंट मिला है, उम्मीद करते हैं आप लोग बिल्कुल सही होंगे और अच्छे से घर पर रहकर अपनी तैयारी कर रहे होंगे। आज काफ़ी लोगों ने कमेंट किए, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसी प्रकार से क्लास से जुड़िए और कमेंट करते रहिए। दोस्तों अब बढ़ते हैं कल के प्रश्न की ओर, जिसका आंसर आप लोगों को कल करना है। आज का प्रश्न है, पेटा इंडिया द्वारा hero to the animals award से इनमें से किसे सम्मानित किया गया है? अधिक से अधिक संख्या में कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Hero to the animals award अभी हाल ही में दिया गया था, हमने आपको करंट अफेयर की क्लास में दो तीन दिन पहले ही पढ़ाया था, तो आपको बताना है दोस्तों। अधिक से अधिक संख्या में आपके आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर मिलने चाहिए। क्लासेस को देखिए, पूरी तैयारी करिए। जो भी आपके मन में डाउट हो या बताना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।